जय जय Shri radheshyam. वाञ्छाकल्पतरुभ्यश्च कृपा सिंधुभ्य एव च पतितानां पावनेभ्यो श्री वैष्णवेभ्यो नमो नमः। स्वागत है आपका मेरे इस यूट्यूब चैनल Gaurang Gauri में। तो श्री श्री प्रेम भक्ति चंद्रिका में गुरु महिमा से अब हम आए हैं vaishnav महिमा पे। तो आज की जो बंगला की त्रिपदी पयार है उसको शुरू करते हैं। Vaishnav चरण रेणु भूषण कोरिया तनु, जहाँ हईते अनुभव हाय, जहाँ हईते अनुभव हाय, मार्जन हाय भजन साधु संगे अनोखन, अज्ञानया विद्या पराजय, अज्ञानया विद्या पराजय। vaishnav चरण रेणु भूषण करिया तनु, कि वैष्णवों की चरण रेणु को अपने तन पर भूषण की तरह लगाओगे तो क्या होता है? जहा हईते अनुभव होए, अनुभव होगा। क्या अनुभव होगा? श्री श्री निताई गौर सीतानाथ की नित्य लीला, श्री श्री राधा माधव सखी वृंद की नित्य लीला, उनका प्रेम भक्ति शास्त्र में जो बताया गया उसका अनुभव होगा। और क्या होता है? मार्जन है भजन, भजन में कोई अपराध, कुछ कमी हो जाती है, उसका मार्जन हो जाता है। साधु संगे अनुक्षण, साधुओं के संग में अनुक्षण रहने से क्या होता है? अज्ञान अविद्या पराजय, जो अज्ञान है, जो अविद्या है, उससे पराजय, पराजय क्या होते हैं? उसको हम जीत लेते हैं, उसको पराजित कर देते हैं। श्री ठाकुर महाशय इस त्रिपदी में पहले vaishnav चरण रेणु की महिमा का कीर्तन करते हैं। vaishnav चरण रेणु भूषण करिया तनु, जहां हित अनुभव होए। भक्ति प्राप्ति अथवा भजन अनुभव के विषय में vaishnav पदरज की असाधारण महिमा का उद्घोष सभी शास्त्रों में एक मत होकर करा है। अनेक भाग्यरो फले vaishnav आशिया मिले। अनेक भाग्य के फल के बाद vaishnav मिलते हैं महाराज। जब तक vaishnav कृपा नहीं होती तब तक श्री राधा माधव की कृपा नहीं होती। vaishnav कृपा, महत गणों की कृपा आवश्यक है, आवश्यक है, परम आवश्यक है।
श्री जड़ भरत महाराज श्रीमद् भागवतम में रहुगण को उपदेश देते हुए कहते हैं, क्या कहते हैं? हे महाराज रहुगण, महजनों की पदरज से अभिषिक्त हुए बिना तपस्या वैदिक कर्म सुनिएगा। अगर हम वैष्णवों की चरण, वैष्णव चरण रेणु मतलब चरण रेणु है एक, मतलब वैष्णव चरण रेणु से मतलब उनका संग, उनकी कृपा, उनसे भक्ति भजन का ज्ञान, उनकी से ये भी है, समझना। हाँ, दोनों बात है कि बिना वैष्णव पदरस से अभिषिक्त हुए वैदिक कर्म, अन्न आदि दान, गृह आदि निर्माण के लिए परोपकार, वेद अभ्यास अथवा जल अग्नि सूर्य की उपासना आदि अन्य किसी भी साधना द्वारा भागवत तत्व विज्ञान की प्राप्ति नहीं करी जा सकती, नहीं करी जा सकती। ये सब केवल अगर कोई सोचे कि मैं व्रत रखूंगा और ये क्या बोलते हैं अलग अलग देवी देवताओं की उपासना करूंगा, दान करूंगा, आश्रम बनाऊंगा, लेकिन मैं वैष्णव सेवा नहीं करूंगा। आप बोलते हो ना जब गरीब लूले लंगड़ों, आप कितना ही गरीब लूले लंगड़ों की सेवा कर लो, लेकिन अगर उसमें वैष्णव सेवा शामिल नहीं है तो वो कुछ काम की नहीं है। फिर वैसे ही प्रहलाद महाराज ने भी हिरण्यकश्यपु से कहा, क्या जब तक विषय अभिमान शून्य महत पुरुषों की श्री चरण धूलि द्वारा अभिषेक नहीं होता, तब तक विश्व मानव की मति श्री भगवान चरणों को स्पर्श नहीं कर सकती, अर्थात श्री कृष्ण पाद पद्मों में कभी की मति उत्पन्न नहीं हो सकती, जिसके द्वारा अर्थात श्री कृष्ण पादमनिष्ठ मति द्वारा भी सभी अनर्थ स्वतः दूर हो जाते हैं। ये कह रहे हैं हिरण्यकश्यप कह रहे हैं। हिरण्यकश्यप बोलता है ना, कहाँ है तेरा भगवान, मुझे तो नहीं दिखता। तो क्यों नहीं दिखता उसे? क्योंकि उसने वैष्णवों का संग नहीं करा है। तो प्रहलाद जी को तो दिखता है कि प्रहलाद महाशय ने तो श्री नारद मुनि जी का गर्भ में, अपनी माँ कयाधु के गर्भ में संग प्राप्त करा, उनसे दीक्षा प्राप्त करी, उनसे हरिकथा सुनी, तो अब उनको अनुभव हो गया है ना। अब अनुभव हो गया तो जले विष्णु स्थले विष्णु, विष्णु पर्वत मस्तके, उनको तो हर जगह विष्णु ही विष्णु, सर्वम विष्णुमय जगत दिखाई दे रहा है। इसकी कितनी महिमा है। तो श्रीमद् भागवतम में वर्णन आता है, अन्य पुराणों में भी वर्णन आता है। भृगु महाराज ने जब परीक्षा ली थी त्रिदेव की, तो जो श्री नारायण के वक्षस्थल पे पदाघात करते हैं, तो वक्षस्थल पे पदाघात करने का श्री नारायण क्या कहते हैं? तो नारायण कहते हैं, पुनः सहलोकम माम लोकपालश्च मद्गतान पादोकुदकेन भवस्तीर्थानां तीर्थकारिणा आद्याहं भगवन् लक्ष्मया आस्मेकान्तं भाजनं वत्स्यातुरसी में भूति भरवत पाद हता हंसः। इसका भाव कितना सुंदर है, उसको थोड़ा बंगला प्यार में गाएंगे कि ए जे तो मारो पादोदक पुण्य जल तीर्थेर कर ए तीर्थ हेन सुनिर्मल, जतेक ब्रह्मांड बेसे आमार देहेते, जतो लोकपाल सब आमार सहिते। पादोदक दिया आजी करिला पवित्र, अक्षय हैया रहो তোমার চরিত্র। এই যে তোমার শ্রী চরণ চিহ্ন ধূলি, বক্ষে রাখিলাম আমি হয়ে কৌতূহলী। লক্ষ্মী সঙ্গে নিজ বক্ষে দিল আমি স্থান, বেদে যেন শ্রীবৎস লাঞ্ছন বলে নাম। वृंदावन दास ठाकुर ने श्री चैतन्य भागवतम में इस जो श्लोक है श्रीमद् भागवतम का, उसका कितना अच्छा पद अनुवाद करा। पता है नारायण क्या बोल रहे हैं जब भृगु ने वक्ष पर प्रहार करा, तो तब बोल रहे हैं कि ए जे तुम्हार पादोदक पुण्य जल तो तीर्थे करिया तीर्थ हैनो सुनिर्मल। कि हे भृगु मुनि, आपके जो चरण जल है उससे तो तीर्थ भी पवित्र हो जाते हैं। जो तीर्थ दुनिया को पवित्र करते हैं वो आपके पद जल से पवित्र होते हैं। कि मेरे जो शरीर है उसी के अंदर श्री नारायण के, आपको पता ही है श्री नारायण के अंदर से श्वास से ब्रह्मांड निकलते हैं, सारे ब्रह्मांड मेरे अंदर हैं, तो सारे लोकपाल भी मेरे अंदर हैं। तो आपने आज अपना चरण मारकर इस सारे ब्रह्मांडों को, सारे लोकपालों को शुद्ध कर दिया है महाराज। पादोदक दिया आज करीला पवित्र, अक्षय हैया रहो तुम्हार चरित्र। हे भृगु मुनि, आपका चरित्र अक्षय हो जाए। और अक्षय कैसे होगा? अक्षय कैसे हुआ? तो श्री नारायण ने कहा, ए जे तुम्हार श्री चरण धूली वक्षी राखिलाम आमी होइया कुतूहली। अपने चरण पे रख दिए तुम्हारी जो पद धूली, तुम्हारे पद का छाप है उसको रख दिया। और लक्ष्मी संगे जिन्हें वक्ष, लक्ष्मी विनाश करती है ना मेरे वक्ष स्थल पर, तो वहीं स्थान दे दिया। उसी को वेद जन क्या कहेंगे? श्रीवत्स कहेंगे। तो इतनी देखो वैष्णव की महिमा है कि श्री नारायण श्रीमन नारायण वैष्णव महत गणों के चरणों धूलों को अपने वक्ष स्थल पे रखते हैं। इतनी महिमा है सत्संग की, साधु संग की और वैष्णव जनों की। और हे, और भगवान ने भी कहा है क्या भागवतम में, उद्धव गीता में, हे उद्धव, मैं भक्त की चरण धूलि से भक्ति प्राप्त करा ब्रह्मांड पवित्र करूंगा, इसलिए भक्त का अनुगमन किया करता हूं।
तो इसका अर्थ क्या हुआ? कब करेंगे श्री भगवान ऐसा? करेंगे कलयुग में कराना। क्या करेंगे? करा भगवान बता मैं क्या करूंगा कलयुग में, इनडायरेक्टली बताया, कलयुग में जब मैं राधा कृष्ण मिलित तनु होकर श्री गौरांग रूप में आऊंगा तो भक्ति रसवादन करूंगा। और करा है, भक्तों की पद झूली ग्रहण करी है, क्योंकि धूले गोड़ा गोड़ी जाए अमार नीमाई चांद, अमार नीमाई चांद रे, अमार नीताई चांद। धूले गोड़ा गोड़ी जा रहे हैं, गोड़ा गोड़ी मतलब लोट पोट हो रहे हैं भक्तों के जब कीर्तन करते हैं। और सबार चरण धूली लैया विश्वम्भर, चैतन्य भागवत में बताया कि सबके चरण धूली लेते हैं विश्वम्भर। और भक्त पद धूली भक्त पाद जल, भक्त भुक्त अवशेष तीन महाबल। एक भक्त के लिए तीन महाशक्ति हैं। क्या तीन महाशक्ति? जो सब जगत को काम क्रोध मद लोभ आदि सबको जीतने में समर्थ हैं, माया तक को जीतने में समर्थ हैं। क्या तीन चीज? भक्तों की पद धूली, भक्तों के चरणों का जल और भक्तों का प्रसादी, शीत प्रसादी। और यही तीन सेवा है तो कृष्णमय हाय, पुनः पुनः सर्वशास्त्रे फुकारी या कहे। तो हर शास्त्र कह रहा है बार बार इसी को बात को कि वैष्णव चरण, वैष्णव चरण रेणु भूषण कोरिया तनु। इस पदी पे थोड़ा और चर्चा करेंगे अगले वीडियो में। तब तक के लिए Shri radheshyam.